नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर ललित कुमार गंगेले और मैं आप सबका स्वागत करना चाहता हूं अपने चैनल के एक और वीडियो में और दोस्तों ये भी है एक वीडियो ऑन डिमांड और इस वीडियो की जो डिमांड है वो आई है मिस पारूल महता की तरफ से औ कि अपने कहा कि आपको एलन की नोट को समझने में परेशानी होथा है हो रही है तो मैं इस बात को अच्छे समाझ सकता हूं पर पहले मैं कुछ बातें आपको इसके अंदर समझाना चाहता हूं और मैंने क्यों इस वीडियो का जो शीर्चक है वो यह रखा है कि हाउ टू स्टडी मटेरिया मेडिका है कि हर एक साइंस की फिल्ड की एक कोई ना आप ले ले जैसे फिजिक्स है तो भाई फिजिक्स के अंदर फिजिक्स के जितने टॉपिक्स होते हैं वो जान होते हैं उसकी है ना केमेस्ट्री है तो केमेस्ट्री में आप और्गनिक केमेस्ट्री पढ़ रहे हैं इन और्गनिक केमेस्ट्री पढ़ रहे हैं क्वांटम जो भी पड़ रहे हैं उसके अंदर कोई ना कोई एक topic होता है जो उस subject की जान होता है अब क्योंकि हम बात कर रहे हैं homeopathic field की तो homeopathic field के अंदर homeopathy है तो homeopathic medicine है होमियोपैथिक मैडिसिन है तो डेफिनेटली मटेरिया मैडिका है और अगर हमको कोई भी मैडिसिन के गुण धर्म सारे की सारे सिम्टम्स अगर हम अच्छे सारे नहीं समझेंगे तो how is it possible for us to treat a patient और अगर हमको मटेरिया मैडिक का अच्छा ग्यान नहीं है तो यह कैसे पॉसिबल होगा कि हम पेशेंट को आइडेंटिफाई करके कैटेग्राइज कर पाएंगे तो मैंने इसलिए जरूरी समझा कि मटेरिया मैडिक का पढ़ने का तरीका अगर मैं आपको बता दूं तो I don't have to tell you the individual medicine आप मेरी बात समझिए दो तरीके हैं कि मैंने अपने जिंदिगी में जो सीखा है उसको मैंने पाया किस तरीके से वह अगर मैं तरीका आप लोगों को बता दूं तो आप लोगों को मेरे को हर चीज के अंदर असिस्ट नहीं करना पड़ेगा और इस चैनल को खोलन में बात करेंगे तो कि भाई होमियोपेटिक फिल्ड की हालत खराब इसलिए है क्योंकि हमको एक्जेक्टली नहीं पता है कि हमको क्या अप्रोच रखनी है किसी भी टॉपिक को लेकर किसी भी सब्जेक्ट को लेकर ठीक है ना तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि हाउ to study Materia Medica, अब इसका जो मैं शुरुआत करूँगा वीडियो की वो कुछ सवालों से करूँगा, अब बात बताईए पारोल जी कि अगर आपको मान लीजिए, एक मकान बनाना है, आप अपने लिए खुद के लिए मकान बनाती हैं, तो क्या आप एक सिर्फ एक रेत वाले के पा उपर एक आपको आर्किटेक्ट चाहिए, जो आपका एक नक्षा तयार करेगा, उस नक्षे को लेके फिर आप एक ठेकेदार को हायर करेंगी, जो आपको मकान बनाएगा, उस ठेकेदार को हायर करने के बाद आपको बहुत सारा समान लगेगा, आप एक कॉंट्रेक्टर को हायर करेंगी जो उस ठेकेदार को ये समान मोहिया कराएगा और फिर अल्टिमेटली जाके आप मकान बनेगा तो एक मकान बनाने को जितने लोगों का योगदान होता है एक मेडिका की एक मैडिसीन को पढ़ने में भी उतनी ही अधेंगी बुक्स का योगदान होता मेरि बास संजी你好 है जो मेडिसी ऽंजाना चाहराओ आप है seben तो यूकर है मेरि थो हो यू seem hope का जो किटाबों में लिखा है वो मेרה समझता हूं लेश की नोट जो है वह अडिन 10-12 बुक्स का compressed material है उसके अंदर आप मेरी बास समझिए और एलेंस की नोट से आप बहुत उमीद मत रखिएगा क्योंकि एलेंस की नोट से आप प्रेक्टिस और थेरेपुटिक आपने बोला था ना कि वाट कुट भी दा क्लीनिकल अप्रोच और दोस मेडिसिंस विचार में क्लीनिकल अप्रोच नहीं बना सकते एलेंस की नोट को पढ़ने के बाद अब मैं आपको एक छोटी सी और बात बताता हूं यह सारे के सारे स्टुडेंट्स जो ब्ह.ms पढ़ रहे हैं वह बहुत गवर से सुनेंगे एक मैडिसिन होती है अगर हम उसको पकड़ लेते हैं हंड्रेट परसेंट मतलब उसको पूर्ण ग्यान मतलब संपूर्ण नौलेज वह नौलेज जो उस मैडिसिन का हैनी मैन को था बोगर को था बोनिंग होसन को था वह नौलेज अगर हम संपूर्ण नौलेज को पकड़ लेते हैं 100% तो आप अपने बीएच में उस मेडिसीन का 25 प्रतीशद भी ग्यान नहीं हसिल कर पाएंगे आप मेरी बास समझिए क्योंकि बीएच में साब आप इसलिए नहीं कर रहे हो कि भाई आपको क्लीनिकल प्रेक्टिस में जाना है आप बीएच मेस इसलिए कर रहे हो कि पहले आपको उसको पास करना है तो अगर बीएच मेस में आप यूनिवर्सिटी टॉपर हो और आप बहुत ही जादा एंथूजियास्टिक हो हुमियोपैथी को लेके तब जाके कहीं आप पढ़ते हो तो ही मेडिसेन का 25 प्रतिषत घ्यान होता है ठीक है ज्यान से सुनिएगा मतलब बीएच मेस आपने क्लियर करा और आपको ब्राइणिया का कितना घ्यान लेकर आप निकलें हो 25 प्रतिशत वह भी तब आप कमर तोड़ महनत क्या है मैं आंगे बताऊंगा तो आपने 25% knowledge के साथ भी एच मेस पास करा एक medicine के क्योंकि आपको उससे ज्यादा नहीं है अभी आप देखो clinical line में नहीं हो अभी आपको clinical approach नहीं पता है किस तरह से इस medicine को clinically use करना है वह clinically कौन-कौन सी बीमारी है जिस पर हम इस medicine को यूज कर सकते हैं आपको यह भी नहीं पता है ठीक है ना आपको बहुत सारी बात है नहीं पता है पर आपको सिर्फ 25% theoretical ज्यान है उसका ठीक है अब जब आप भी एच मेस करके निकल जाओगे और एक छोटा सा है कि आपकी पास time period होता है भी हैस हमारे अपने खुदकी खुरू करने के बीच में समझे रहा है भी हम्हें सहब हुआ करने अपने प्सक्राइड करने के उसे साब से रिजल्ट भी आता है ठीक है ना तो जो वो टाइम पीरियड है उसमें जब आप मेडिसीन को बहुत मन लगा के पड़ते हो कि यार चलो यार पास्तों में हो गया आप मेरे को इसका क्लीनिकल एस्पेक्ट समझना है मैं इसको कब वापर होंगा अपने केस के अंद कर रहा मैं ऐसे लोगों की बात कर रहा हूं जो कुछ बनना चाहते हैं जो रोम को खड़ा करना चाहते है रोम सामराज जिएसी अपनी प्रेक्टिस कड़ा करना चाहरे नों की बात कर रहा हूं तो आप अगर मन लगा के पड़ोगे तो भी आप मात्र और 25 परसेंट उसका ग्यान निकाल पाओगे क्योंकि अभी तक आपने उसको theoretically पड़ा है अभी भी आप theory पड़ रहे हो आपको नहीं पता कि वो क्योंकि आपके पास patient ही नहीं है है ना और patient नहीं है तो ज़रूरी थोड़ी उस medicine का patient आया भी तो उस medicine का होगा क्योंकि आपने पता ही नहीं अभी क्या करने है तो आपके पास आएगा पच्चीस परसेंट और नौलेज अगर आपने अच्छे से पड़ा तो तो तेल नाउ में आपको आएगा पच्चीस परसेंट और नौलेज जब आप उसको रैशनली समझोगे और बिल्कुल इस्पॉंटेनियसली आप वो patient को भी identify करोगे यह ब्राइनिया का case है यह कार्बो वेज का case है तो जब आपने प्रॉपर identification of patient करा कब जब आपके दिमाग में अपने medicine के symptoms को प्रॉपरली नरेट करा memorize करा और understand करा तब जाके आपके पास आएगा अपनी practice के 10 से 12 साल बाद यह ज्यान कि भाई what is ब्राइनिया और आप उसको एक 75 परसेंट समझ पाओगे और दोस्तों मैं आपको अभी बता जैता हूं कि जो बाकी का 25 परसेंट है वो knowledge उस medicine का वो आपके मरते दम तक आप नहीं ला पाओगे आप जाओगे तो ज्यादा से एदा 75 से हो जाओगे 85 परसेंट हो जाओगे पर उस medicine का use उस case के अंदर बिल्कुल perfection के साथ आप अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं कर पाओगे और यह मैं नहीं कह रहा हूं यह एलन ने कहा है यह कैंटे ने कहा है यह हैनी मैंन ने कहा है कि हम इस medicine की 90% potential के साथ medicines को use कर पाए है और इनके 10% symptoms 10% इनका identification in the specific cases के अंदर वो लोग नहीं कर पाए तो आप समझ सकते हैं इतने narrative के बाद यह 6 से 10 मिनिट के कि यह कितना कठीन काम है तो पारोल जी बिलकुल आप इस बात को दिमाग से निकाल दीजिए कि आप सिर्फ एलन्स की नोट को पढ़ लेंगी तो आप बहुत अच्छी practitioner बन जाएंगी मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जिनको word to word एलन्स की नोट याद है क्यों याद है वो एजुकेशन लाइन से ज दोर आप सवाल ये पैदा होता है आप पूछोगे कि भाइख यहीं बता दो कि कैसे पढ़ना है हम कैसे बन सकते हैं बहुत अच्छे डॉक्टर हम कैसे बन सकते हैं बहुत अच्छे प्रैक्टिशनर हम कैसे नौलेज लाइन मेडिसीन का तो दोस्तों उसका सिर्फ एक तरी of study of materia medica पड़ा था कि हम materia medica की study को कितने प्रकार से कर सकते हैं there is the physiological study of materia medica की materia medica में बताई जाने वाली medicine का physiological action पर क्या वर्ख है उसके लिए अलग books होती हैं जैसे की physiological material medica of William Bart है ना Alexander Blackwood की physiological material medica तो in materia medica में सिर्फ यह बताया गया है कि physiologically physiological जो body के different system है उस पे medicine जाके क्या वर्ख करती है during the proving क्या मिला इन को ठीक है ना इसके लिए इन लोगों ना अलग से proving करी थी है नी में के बाद मैं यह भी बता दो William Bart Alexander Blackwood ऐसे बहुत बड़ा group of homeopathic pioneers था जिनने सिर्फ फिजियो लोजी का लेक्शन of medicine को देख देखने के लिए proving करी थी उनने जानवरों को phosphorus दिया और phosphorus से जब उनकी death हो गई तो उनने autopsy करी और autopsy में they found that कि इन जानवरों का fatty degeneration of liver हो गया है और इसलिए हम phosphorus को fatty degeneration of liver fatty degeneration of the parenchymal organs के लिए use करते हैं यह data वहाँ से आया था दूसरा तरीका है plain study of materia medica कि उसकी head to toe तक हम पूरा का पूरा पहले हम introduction पढ़ते हैं जैसे कि ज़्यादा तर materia medica फिर हम head to toe तक उनका specific action पढ़ते हैं तो यह एक दूसरा तरीका pathological way of studying materia medica कि भाई pathology क्या create करती है एक दवा अंदर जाके यह बहुत मैं detail में बात कर रहा हूँ क्योंकि जरूरी है detail में बात करने हम आपको एक अच्छा practitioner बनाना चाहते हैं सीधी सी बात और हमारा इस channel को खोलने का एक युद्देश है कि आप लोग बहुत अच्छे practitioner बने और वो तब बनेंगे जब आप इन बातों को समझेंगे तो materia medica अलग-अलग जो लिखी गई है उनके अंदर medicine का अलग-अलग aspect होता है और वो जो अलग-अलग aspect को रखने के बाद ही हम एक पिक्चर बना सकते हैं ठीक है न आप दोको depend करता है कि आपको कितना उपर जाना है उस हिसाब से आपने पढ़ना है मैं एक example यहां दूंगा कि एक 25 मंजिला इमारत है जो जितना उपर पहुँचेगा तो उसका उतना level मानूँगा मैं तो भाई आपको चड़ना पैदल है आप चड़ोगे पैदल तो जो जितना staircase चड़के जो जितनी मंजिल में पहुचेगा उसको उतना अच्छा view दिखेगा इस शहर का और यहां पर वो view है homeopathy की field के अंदर बहुत अच्छे results और आपका नाम होना आपको पैसा शौरत दौलत सब मिलना तो यहां पर आपको decide करना है कि आपको किस level का study क करना है आपको मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ पारोल जी कि जब मैं आपकी एज का था I was in the I was just passed the BHMS मैं आपसे बड़ा ही हूँगा अपनी उमर में तो मैंने sulfur पड़ी थी एक महिने मेरो को sulfur पड़ने में एक महिना लगा था ठीक है ना तो आपको एक materia medica को एक medicine का materia medica के data को लेने में बहुत जादा समय लगने वाला है आप एक medicine को जब कही किताबों से पड़ेंगे तभी उसको आपको उसका drug picture clear होगा और तभी वो आपके मुझ जबानी निकलेगा भी मैं मैं आपको यहां पर मुझ जबानी कुछ दो तीन medicine का उधारन दूँगा मैं आपको एलेंस keynote के अंदर जाकर ही वो पढ़के बताऊंगा और आप उसको देखिएगा कि वो कितना मैं उसको मतलब detail में समझा हूँ और आपको किस तरह से समझना है तो दोस्तों अब यहां पर के पूरे knowledge को लेने के लिए जो पहली जिस पर यह वीडियो है जिस रिक्वेस्ट में है की नोट आपको यह पढ़ना चाहिए पर यह आपको शुरू में नहीं पढ़ना चाहिए यह आपको कई medicine कई एक medicine को कई books से पढ़ने के बाद इसको आपको पढ़ना चाहिए ठीक है यह तब आपको समझ में आएगा अगर आप पहली book as a lns keynote लेके बैठ जाओगे तो आप confused हो गया आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है ठीक है तो पहला h.c.lns का keynote आपको पढ़ना है तो second thing is the William Boric की materia medica it is a must वो hardcore clinical materia medica है और उसके अंदर जो बातें लिखी है वो भी condensed form म नहीं है यह मैं आपको बता दू थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरिया मेडिका टू बी अ गुड़ ठेरेपिटिक्स केंट की lecture on homeopathic materia medica इसके अंदर 205 या 210 के करीब polycrust medicine जो केंट ने बहुत डिटेल में लिखी है ठीक है ना फोर्थ वन इस दा जॉन हेंडरी क्लार्क की अडिक्ष्णरी ओन प्रेक्टिकल मटेरिया मेडिका भाई साब यह तीन वॉल्यूम में आती हैं इसके कम से कम पांस सासास तो पनने के तीन वॉल्यूम है पूरे के पूरे और इससे आपको हर एक medicine को as a reference पढ़ना पड़ेगा ठीक है ना काम कठेने पर भाई जो करेगा वो पाएगा जो नहीं करेगा वो भटकेगा CDC बात है पांचवी पांचवी जो बुक है वो है विलियम बर्ट की फिजियो लॉजिकल मेटेरिया मेडिका इस किताब को पढ़ने पे जो आपको हर एक medicine के introduction में आपको लिखा होता है कि ब्राइनिया works on the mucous membrane and serous membrane तो यह mucous और serous membrane पर ब्राइनिया क्यों काम करती है इसका detailed explanation है विलियम बर्ट की फिजियो लॉजिकल मेटेरिया मेडिका and the sixth one is Alexander Blackwood's physiological मेटेरिया मेडिका तो दोस्तों यह 6 किताबे हैं जिसके अंदर से एलेंस की नोट को छोड़ दें तो बा और एको नाइट उठाने के बाद हमको एक एक एको नाइट को इन 6 किताबों से पढ़ना है और हमको अपने नोट्स प्रिपेर करने हैं मैं चैलेंज दे रहा हूं कि यह 6 किताबें पढ़ने के बाद पहली जो दो हैं विलियम बोरिक में और एलेंस की नोट में कौनसी समझ रहे हैं कि यह जो किताबें जिनको कंडेंस किया गया है कंडेंस मतलब कुछ किताबों का निचोड़ है आपको वो सारी किताबें पढ़नी पढ़ेंगी और उसके बाद दोस्तों जो नौलेज होने वाला है मैं बता रहा हूं रिपर्ट्री की भी ज़रूरत बहुत कम पड़ेगी है मैं बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहा हूं क्योंकि मेरा यह हमेशा से मानना रहा है कि अगर मैं मेटेरिया मेडिका को बाय हाट रट लूँ समझ लूँ दवाओं को अपने ब्लेट के अंदर उतार लूँ इतना डिटेल में पड़ू तो भाई मेरे सामन मेरे को वेरिफाई हो जाएगा कि अगर कोई सिम्टम वो में को बता रहा है और मेरे दिमाग में पहले से हैं ठीक है ना पहले से क्यों है क्योंकि भाई वो जब बोल रहा था तो मेरे को सीधी सीधी उस मेडिसीन में लिखी हुई लाइन मेरे दिमाग में आ रही थी ठीक है तो materiamedica.info इस पे भी मेरा एक वीडियो है कि यह online मतलब यह online है यह content है books का और उसके अलाव़ homeooint.org इन दोनों का link में card में description में दे दूँगा तो यह दोनों के ऊपर मैं already dedicated video बना चुका हूँ अब अपना आते हैं इसके उपर ठीक है अब यह क्या ही है पूरा का पूरा यह list है basically काई काई ही है homeooint.org के अंदर अब इस में से अपन एक ले लेते हैं medicine अपन ले लेते हैं Carbowage ठीक है न अब मैं Carbowage को यहां से पड़े बिना मैं Parology के लिए कुछ characteristic Carbowage के में कहने वाला हूँ कि अब Carbowage क्य क्या होता है Carbowage मतलब vegetable charcoal कैसे पढ़ना है medicine को क्योंकि जब मैं आपको यह बोल के बताऊंगा इसका मैं क्या समझता हूं Carbowage से तो आपको पता चलेगा कि medicine में क्या चीज़ पकड़नी है मैं 2-3 medicine के example दूंगा वीडियो लंबा होगा पर ठीक है अब जिसको जरूवत है व जो हम दवा बनाते हैं that is the Carbowage अब Carbowage क्या होता है Carbowage कोईला कैसे बनता है अगर वह लकड़ी जल रही थी वह लकड़ी पूरी जल जाती तो क्या बनता है राग बनती एश कुछ भी नहीं बचता न तो incomplete combustion of wood से बनता है कोईला यह पहली चीज़ आपने दिमाग में बोलते हैं कोईला और इस कोईले को हम दूसरी बार जला के fuel और energy के production के लिए use कर सकते हैं तो Carbowage is the sign of incomplete oxidation of the wood उसी तरह से जो Carbowage का जो patient होता है उसके अंदर भी incomplete combustion of fuel हमको दिखता है incomplete combustion of fuel मतलग उसका जो metabolism है वो metabolism एक slow rate पे slow pace पे काम कर रहा है उसके अंदर जितना वो खाता है carbohydrate, fat, protein वो incompletely burn होता है उसके incomplete burn होने की वज़े से उसको gastric ailments पैदा होते हैं जिसके लिए हम Carbowage को preliminary use करते हैं उसके अंदर खाने का combustion पूरा नहीं हो रहा है क्योंकि देखिए अगर मैंने 100 g खाया और 100 g को मैंने combust कर दिया तो charcoal तो बनता ही नहीं 100 g लकडी थी पूरी जल जाती तो धुवा निकलता और क्या निकलती एश निकलती और कुछ नहीं बचता पर ये जितना खाता है उतना combust नहीं करता है तो इसके कारण Carbowage के पेशेंट के अंदर Corpulency की Contendency होती है वो मोटा क्यों होता है क्योंकि वो जितना खा रहा है वो combust नहीं कर पा रहा है और वो जो पार्ट होता है उसका in the form of fat के रूप में उसके अंदर डिपॉजिशन होता है समझ रहे हैं तो यहां पर चारकोल से सीधा सीधा उस पेशेंट के physical traits characters का comparison की बात कर रहा हूं उसका खाया हुआ खाना पूरी तरह से पच्टा नहीं है तो उसको gaseous trouble होता है उसको gaseous trouble होता है in the form of acidity in the form of heartburn in the form of water brush उसके डकार आती है तो ऐसी बहुत जलन बाली डकार आएगी मुँ में पानी आ जाएगा ठीक है न तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अपनों को किस तरह से एक materia medica को study करना है और जो इस तरह के patient होते हैं इनके अंदर basically अब अगर carbon group हम पढ़ें तो carbon group की हमारे पर total कितनी medicine है जो carbon से बनती है पहली है petroleum, carbon, petroleum, carbon product होता है न graphitis, graphitis, petroleum, carbo anomalies, carbo vegetables, चार है अब आप इनको अगर गोर से पढ़ोगे और physiological material medica में जाओगे तो आपको यह पता चलेगा कि यह सारी medicine venus system पे काम करती है वेंस पे काम करती है तो इसलिए कहीं न कहीं very good medicine है carbo wage अपने आप में very causes की, very cause venus की तो are you getting my point, आपको इससे समझ में आ रहा होगा कि भाई यह carbo wage को मेरे को समझने के लिए किस तरह से उसको approach करना है, you should not read the medicine blindly, ठीक है न अब अपन आते हैं एक छोटा से example, अलग-अलग medicine का लेंगे तो आपको जादा अच्छा समझ में आ है, का मैं एक medicine के ऊपर बहुत सारा बोल दूँगा तो आपके ऊपर से चली जाएंगी बात है अब ब्राइनिया, अब ब्राइनिया, what is ब्राइनिया, ब्राइनिया भी यह जो एक medicine है, वह बहुत अच्छी medicine है काई के लिए ब्राइनिया के कुछ symptoms को अपन पकड़ने, जो आप लोगों को, आप अभी जिस standard में है, जिस year में पढ़ रहे हैं, शायद आपको पता हो, कि motion से aggravation बताया है, ब्राइनिया के अंदर, जो motion से aggravation है, that is the, in the mental aspect and the physical aspect as well, ब्राइनिया का जो sphere of action है, उसमें बताया गया है कि ब्राइनिया काम करती है, mucous membrane plus serous membrane, mucous membrane में ब्राइनिया पैदा करती है, dryness and that is why ब्राइनिया के patient को unquenchable thrust लगती है, for large quantity of water, वो बहुत जादा पानी पीता, बार बार पीता और धेर सारा पानी पीता है, क्योंकिकि उसक सीरस membrane में fusion बताया है, fusion मतलब पानी भरता है, that is why brionia is the very good medicine for the pleuracy, जो lungs की जो outer plural membrane है, जब उसमें पानी भर जाता है, pneumonia के cases के अंदर, तो brionia is one of the first great medicine, क्योंकि वो serious membrane में पानी भरता है, और कहां serious membrane में पानी भरता है, प्राइनिया के patient को brain के अंदर in the meningitis, meningitis के अंदर के अंदर पानी भरता है, inflammation होता है, तो brionia is very good medicine for meninges, है न, serious effusion in the brain, वहीं पर कहीं और पानी भरता है, प्राइनिया को serious membrane में, जी बिलकुल भरता है, गुटने में, है न, brionia को joints के अंदर serious effusion होता है, that is why brionia के patient को joint में swelling होती है, अब swelling के अंदर redness और inflammation होता है, that is why इस patient को motion से aggravation है, यह थोड़ा सा भी चलेगा, तो इसको motion से aggravation होने लगेगा, आप देखिए कितना simply आपको understand करना है, इसमें कोई rocket science नहीं है, brionia को motion से aggravation और कहां कहां है, कि जब इसके patient को fever होता है, और कोई से बातचीत करता है, क्यों भाई कैसा है, कैसी तबियात है, कैसा जाहूं, अब बेटे को बोलने में भी aggravation हो रहा है, क्योंकि उसको जितनी general condition है, लिथार जे, वो उसको जवाब देने के लिए, जो motion कर रहे है, जैसे मैं बोल रहा हूं, तो मैं I am in the motion, मैं moment कर रहा हूं, उस moment से भी इसको problem होती है, और इसलिए brionia patient हाल चाल पूछने पर चुड़ जाता है, ठीक है न, अब इसको motion से कितनी ज़्यादा problem है, कि जैसे वो मेरे सामने light जल रही है, ब्राइनिया patient जब light को देखता है न, तो वो light को जब देखते हैं, तो अपनी people dilate होती है, ठीक है न, people अपनी dilate होती है, तो वो जो dilatation of people है, वो उसको light के, उस dilatation क moment से भी दिक्कत है, तो ब्राइनिया अपनी कोई भी condition में, चाहे वो fever की हो, चाहे वो joint inflammation की हो, चाहे वो inflammation कहीं पे हो, pneumonia हो, meningitis हो, he will lie, stand still, उसको चुपचाप लेटना पसंद है, उसको अंधेरा कमरा पसंद है, क्योंकि उसको light से जो उसकी pupillary reflex से उससे भी problem होती है, कोई उस symptom की बात करना हूँ, टीन की, sorry, म्यूकस मेंब्रेन में, सीरस ड्राइनेस, सीरस मेंब्रेन में fusion और aggravation from motion, यह देखिए, आप मेरा हर point उसी के अगल बगल है, आप यह वीडियो को वार बार reverse करके देखेंगे, आपको समझ में आएगी है बात, अब हम आ जाते हैं, भाहिया ब्राइनिया का कफ कैसा होगा, जैसा कि मैंना बताया, mucous membrane में dryness है, तो ब्राइनिया विल बी देखिटिम अफ दे ड्राइग कफ इन दा ब्रोंकाइटिस, ठीक है न, उसको motion कैसा होगा, भाहिया, उसकी म्यूकस मेंब्रेन में, तो हम हर जा के dryness की बात कर रहे हैं, तो obviously का motion जो होगा वो dry होगा hard होगा और उसके dryness और hardness की वज़े से he do not have that desire to go to store और जिसकी बहुत primary medicine है ब्राइनिया मैंने कई वीडियो में ब्राइनिया और alumina का इसमें मैंने वो बताया कि ब्राइनिया ब्राइनिया की complimentary alumina joints पे क्या होगा joints में भाई inflammation होगा inflammation के साथ joints में swelling बताया गया यह swelling के साथ aggravation of motion बताया गया तो ब्राइनिया इस वन आफ दो chief medicine most important medicine of the rheumatic ailment rheumatism और यहां पर इसका natural complimentary है rustox यहां पर यह rustox के साथ जोड़ी में काम करती है are you getting my point तो आपको इस तरह से medicine को अभी मैंने कुछ भी नहीं निकाला है न अभी मैंने यहां पर कुछ भी नहीं खोला मैं अभी आप से बात कर रहा हूं अब यहां पर यह दूसरी screen में जाते हैं तो अब हम पढ़ते हैं एलन्स की नोटे एक सेकंड बस आप देखिए यहां एलन्स की नोट में मैं बी से ब्राइनिया उठा लेता हूं क्योंकि मैंने भी ब्राइनिया के बारे में सबसे ज़्यादा आपको कुछ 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 नरेट करा है व्यरिस दी ब्राइनिया इसमWhat अब आप देखिए अब मैने आपको जितनी चीज्या बोली है यह आपको इसके अंदर देखना है कि और वो यहां पर था कि नहीं था डाक सामने बोल तो दिया ब्राइनिया बिना देखे कहीं से ना, इस बेस्ट अडप्टेट टु दो परसन आप दो ग्राउटी एंड रुमेटिक डायेटिसिस, क्यों है, क्योंकि यह भाई सीरस मेंब्रेन में फ्यूजन करता है, इसलिए गाउटी और रुमेटिक डायेटिसिस की में मेडिसीन है, प्राउन इस सो कॉल्ड बिलियस अटेक है, यहाँ पर मैं एक चीज का आपको लेक नहीं करा, क्योंकि ब्राइनिया इस वाइट लेन्डी मेडिसीन, यहाँ पर मैं हर चीज़, ब्राइनिया लीवर की बहुत इंपोर्टेंट जबा, जो बिलियस अटेक होते हैं, जो बिलियस अटेक क्या होता है, कि लीवर इतना ज़्यादा पित्ट बनाता है, मतलब इतना ज़्यादा बाइल का प्रोड़क्शन करता है, कि इसको बिलियस अटेक आते हैं, वाट आर बिलियस अटेक, बिलियस अडेक के अंदर नौशिया होगा, वमेटिंग होगी, हैडेक होगा, है ना, और इंप्रॉपर डाइजेशन होगा, इसको देशी वाशा में बोलते हैं, पित्त का भड़क जाना, तो उसके लिए बहुत इंपर्टन, ब्राइनिया पैशिवेंट, इरिटेबल इंक्ल मोशन पर एग्रेवेशन होगा, इंस्पिरेशन एंड कफिंग, सारे के सारे पेन बढ़ जाएंगे, इसका मेन सिम्टम है, कि आप कोई पेशेंट आ रहा है, आपको रेस्ट कर रहा है, बोल रहा है, मोशन से तकलिफ हो रही है, तो आपके दिमाग में ब्राइनिया पैदा होने चाहिए, लाइंग ऑन दे पेनफुल साइड, इस येट अनादर इंपोर्टेंट सिम्टम और ब्राइनिया, कि जो पेनफुल साइड है, उसके उपर प्रेशर से सपोर्ट देगा ना, तो इसको जो रहता है, वो कही न कहीं अमिलूरेशन होता है, यह बहुत इंपोर् द्राइनेश मेंब्रेन यह मैं आपको बता चुक हूँ, इसको मैने इसके की नोट शिम्टम में रखाता है, जो जो तीन मेजर सिम्टम जो मैं जिसकी बात करी है, कि पहला है, द्राइनेश ओप म्यूकस मेंब्रेन, एफ्युज़न अन्द सीरस मेंब्रेन, और अग्रेवे तो भी विहमेंट एंग्री एंग्री कब होगा जब इससे फालतू की बात करोगा जब यह बात करना नहीं चाहता और आप इसको टोंचते रहो के बेटा कैसी तबीयत है कैसी तबीयत है तो यह चिड़ चिड़ा जाएगा रहे मम्मी यार दिमाग मत कराब करो यार अभी यह आपको यह रिमाइंड करनी पढ़ेंगे तो लुट द्रेट का अया और मेंशन ना के नॉसप्रीट चला गया बिकेरियह मेंश्टूरेशन का मतलब मेंश्टूरेशन फॉम मेंस्टूरेशन ने इस रूए bleeding from any other organ any other part instead of menses. दूसरा medicine है Phosphorus. ठीक है ना? अभी ailment from the chagrin and mortification. एंगर. यहाँ पर यह kolosyntor उससे मतलब यह से यह है. इसका मतलब वो है. Absolute rest either mental or physical relief करता है. एंग्रेवेशन from any motion. ठीक है ना? desires think immediately which are not यह सब यह सारे symptom जो है वो वैसे हैं तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो मैंने आपको जो drug picture समझाया था. ब्राइनिया एलबा का. वो यहाँ पर इसके ऊपर super impulse तो हो रहा है पर उतने अच्छे से impulse नहीं हो रहा है. और comment section में बताए कि जो ब्राइनिया का मैंने आपको drug picture बताया वो आपने कितनी बार LS keynote को पढ़ने के बाद समझा है और मैं यह ड्राइनिया का drug picture क्यों जानता हूं क्योंकि भाई मैंने एक materia medica एक की एक medicine को मैंने तमाम books उसे पढ़ा है especially वो छे किताब जिनका मैंने आपको इसके अंदर narration दिया तो पारोल जी इस वीडियो के माध्यम से अब मैं आपको एक काम करता हूं इसको रोकने के वीडियो को खतम करने के पहले थोड़ा सा लेंड दियोगा मैंना कार्बो वेज का आपको एक्जाम्पल दिया था तो यहां से मैं कार्बो वेज को पढ़ना चाहता हूं थोड़ा सा कुछ point अब कार्बो वेज के अंदर एक मैंने आपको बताया था कि charcoal के incomplete combustion की वजह से कार्बन बनता है charcoal बनता है ठीक है लकडी के उसी तरह से symptom होते हैं कार्बो वेज पेशेंट के और कार्बो वेज is one of the most important medicine during the period of convulsions convulsions मतलब कोई भी acute बीमारी से जब recover हो रहा होता है पेशेंट और वो उसकी recovery प्रॉपर नहीं होती उस recovery प्रॉपर नहीं होने के कारण सालों तक कुछ symptoms इसके अंदर गया फुर कुछ बीमारी है सीटेड हो जाती है उसकी कार्बो वेज एक बहुत important medicine जो दूसरी medicine most important है वो acid phosphoric acid के recovery के पीरियेट के अंदर कुछ चीजें कुछ अवशेच इस patient के अंदर बज गये थे किसी बीमारी के और उसके कारण आज यह परेशान है तो अब हम इसको देखिए पढ़ते हैं और आपको देखते हैं मेरे जो बताया हुआ को कार्बो वेज पर मैंने बहुत जादा नहीं नहीं बोला आप जानते देख आपने देखा है उस चीज़ को for the bad effect of the exhausting disease whether in the young या old बुद्धों में या फिर यंग लोगों में कोई भी exhausting disease के bad effect के लिए जो है कार्बो वेज है कैचेक्टिक पर परसन whose vitality has become weakened or exhausted person who have never fully recovered from the exhausting effect of some previous illness asthma that's from the measles या पर्टूसिस ओफ चाइल्डूड मतलब छोटे में उसको हूपिंग कप पर्टूसिस मतलब हूपिंग कफ या measles हुआ तब से अस्थमा है आज तक बना हुआ है ठीक है ना in digestion from drunkard debauch कि यह खुब इन ने दारू खोरी करी अपनी पूरी जबानी में और इंजुरी आर्णी का सेकंड मेडिसीन है ना remote effect of the injury तो bad effect from the long ago injury has never recovered from the effect of the typhoid है ना ailment मतलब typhoid से यह recover कभी नहीं हो पाया कुछ साल पहले typhoid हुआ ता आज भी परेशान है कुछ कुछ हो रहा है इंडाइजिशन हो रहा है तमांग चीजह हो रही है कुनाइन कब देते हैं बाई intermittent fever में कुनाइन देते हैं तो intermittent fever के बाद suppression of intermittent fever के बाद आज परेशान है abuse from mercury salt salt meat spoiled fish spoiled fish मतलब spoiled fish मतलब जो decomposed खाना खाने की वज़े से कुछ चड़ा हुआ खा लिया इंडाइजेशन हो गया poisoning हो गई कार्बोवेज दूसरी मेडिसिन पाइरोजिनम ठीक है कि फ्रॉम गेटिंग ओवर हीटेड एंटिम क्रूट बहुत गर्मी गर्मी हीट हीट की वज़े से इसको कोई आइलमेंट है बैट इफेक्ट फ्रॉम लॉस ऑब वाइटल फ्लूइट्स ठीक है ना हैंब्रेज फ्रॉम एनी ब्रोकन डाउन कंडिशन ऑप म्यूकस मेंब्रेन विकनेस ऑफ मेमोरी स्लोनेस ऑफ थॉट मतलब भी मैंने क्या बताया था जैसे कि कोईला बना तो कोईला इ एपिस्टेक्सिस इन डेली अटेक वगरे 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 ना फेस टेल बिफोर एन आफर चलो यह सब यह सारे को पॉइंट काम के नहीं है लूजनेस ऑफ देख रहे हैं कि इसके अंदर देखिए कितने इरेक्टिक सिम्टम्स का नरेशन है मतलब आप देखो क्योंकि मेडिसीन को रटना नहीं है मेरेड मेडिसीन को समझना है और मेडिसीन को हम तब समझ पाएंगे जब हम इस मेडिसीन को मल्टीपल बुक्स से पढ़ लेंगे और मल्टीपल बुक्स से पढ़ने के बाद मैं आपको देखिए मैं मेडिसीन के नरेशन शॉर्ट नरे paragraph की एक लाइन लिखी है फिर कोई दूसरी किताब की last paragraph की एक लाइन लिखी है फिर उसके बाद कोई तीसरी किताब के mid section के कोई एक छोटे से वाकिय के narration के बारे में तीसरी लाइन लिखी है that is why आप इसको पढ़ के कुछ भी नहीं समझ सकते, at least in the initial phase, जब आप Materia Medica को properly पढ़ेंगे from the multiple book, तो you should study one single medicine from the multiple book at the single time, तो आप ये definitely ये आप समझेंगे और आप पाएंगे कि आपने इन books को decode कर लिया है, मेरा ये मानना है, एलेंस की नोट और विलियम बोरिक के पता मार्केट में आने का main reason क्या था, वो ये था कि वो कहीं न कहीं ये एक बीटर है हम लोगों के लिए कि अगर हमना Materia Medica को बहुत अच्छे से पढ़ा है, तो आप एक दिन आएगा कि आप बोरिक के अंदर लिखी हुई line को पढ़के तुरंट identify कर लेंगी, कि यार ये लाइन तो उस वाली किताब में लिखे थे, ये जो लाइन है इसके पीछे उस किताब का हवाला दिया गया था, ठीक है हवाला मतलब reference, ठीक है न, तो दोस्तों ये बिना सरपैर का वीडियो तो आपको लगेगा पर इसको आप rewind करकर के बार बार देखेंगे तो you will definitely come to know कि how to study the material medica, क्योंकि दोस्तों material medica is the backbone of homeopathy, कई लोग ऐसे है material medica का जर्रा भी knowledge नहीं हो, practice कर रहे हो, बड़ा डर लगता है उन लोगों से, प्रेक्टिसाइज दा मटेरिया medica on the base of some nonsense and idiotic software क्या आपने एक software लगाया उसमें बस अपने symptom डाले और medicine वो बताता जा रहा आप देते जा रहे हो आपको कोई knowledge ही नहीं है material medica का, है न, तो दोस्तों ये जो वीडियो है काफी लंबा है पर ज़रूरी था आप लोगों को ये समझाने के लिए कि materia medica पढ़ना कोई देखे हजारों वीडियो मिलेंगे जहां पर एक वीडियो में लोगों ने जुर्रत करिये sulfur को बताने की यार तुम एक 15 मिनिट ये 10 मिनिट के वीडियो में आप sulfur के बारे में सब कुछ बताने का दावा कैसे कर रहे हो बे पागल हो क्य रही है कि वेटा तो जो मेरे को समझता था मैं वो नहीं हूं मैं कुछ और हूं तो दोस्तों यह जो एक topic है how to study materia medica यह अलग से मैं playlist बना दूंगा यह उसका पहला वीडियो है और जब भी आप में से किसी को materia medica की study को लेकर कुछ करना हो इस पर मैं और वीडियो बनाऊंग मैं कि materia medica को grasp किस तरह से करना है दोस्तों उसको समझने की कोशिश करना है रटोगे तो नहीं रट पाओगे दोस्तों सेकड़ो हजारो मेडिसिन है हजारो सिम्टम है इत्तु सा दिमाग है इत्तु सा दिमाग में इत्तु सी memory कितना आ जाएगा तो तरीका बस एक है memorize करोगे तो limitation है memorize नहीं करोगे apprehend करोगे समझोगे तो आपको सारी चीजें बाकाइदा समझ में आएंगी और patient आएगा तो दिखेगा भी बड़ा सिंपल होता है headache हो रहा है कैसा हो रहा है कैसे होता है और वह सब चलने फिरने पर बढ़ जाता है क्या करते हो headache होता है तो मैं तो कमरे में जाके लेड जाता हूं चुछ प्चा लेटते हो अरे वह मेरे को दिक्कात होति कोई बात करता है क्या दिक्कत होती है और दर्द बढ़ता है पिर चलचणभा पन होता है से रिटेविलीटी होती है कैसे लेटते हो कमरे में जाकर मुले उसा दर्वाया बंद करता हूं लाइट बं पन करता हूं मस्त पंखा चलाता हूं आग बन करके लेटर रहता हूं तो थोड़ा आराम मिलता है अब तो दिखरा ब्राइनिया भाई अब ब्राइनिया तब दिखेगा ना जब इतना आप लेवल का ब्राइनिया को पड़ोगे ठीक है ना तो हर एक मेडिसीन कुछ अगले वीडियो में बात करेंगे और इसके उपर काफी सारे वीडियो आने वाले तो दोस्तों आज के लिए बहुत जल्द अगले वीडियो में मुलाकात होती तब तक के लिए नमस्कार